Cryptocurrency market की बात करें तो आज के समय में आप किसी भी प्रोजेक्ट में अगर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि कुछ दिन बाद आपको एक बड़ा क्रैश देखने को मिल सकता है। मतलब अगर आज या कल में आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आप लॉस में जा सकते हैं। तो यहाँ पे ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। और यहाँ पे कल के दिन मैंने एक वीडियो बनाया था जहाँ पे मैंने आपको बताया था टॉप टेन altcoin के बारे में, जिसमें कि आप इन्वेस्टमेंट करके इसी महीने में प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। और उसी वीडियो में मैंने हिंट भी आपको दे दिया था कि कब ये cryptocurrency market crash करेगा, कब आपको इन्वेस्टमेंट करना है और कब आपको प्रॉफिट बुक करना है। तो वो वीडियो आप जरूर देखिएगा। लेकिन अब जो वो मैंने हिंट दिया था वो काफ़ी हॉट टॉपिक बन चुका है और उसके बारे में elon musk ने भी ट्वीट किया है। ये ट्वीट है, यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं। यहाँ पे elon musk ने जो ट्वीट किया है, if the Fed raises rates again next week the recession will be greatly amplified. यहाँ पे इनका कहना है, मैं आपको ट्रांसलेट करके बताता हूँ, अगर जो फेड है अगले हफ्ते फिर से रेट बढ़ाता है तो ये जो मंदी है ये और बढ़ जाएगी, मतलब तेजी से बढ़ जाएगी। तो इसके बारे में कल के वीडियो में मैंने आपको बताया था इन्वेस्टमेंट करने से पहले। ये जो डेट है ये आप देख सकते हैं, ये दो डेट मैंने दिया था, तेरह दिसंबर का सीपीआई डेटा का और चौदह दिसंबर का एफओएमसी का जो मीटिंग है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसी के बेस पे मार्केट में पंप और डंप होगा। अगर डंप होगा तो आपको उस बेस पे आपको एक सपोर्ट लेके इन्वेस्टमेंट करना है। अब यहाँ पे elon musk ने यहाँ पे आपको इंटरेस्ट दिखाया है और मैंने भी इसके ऊपर ट्वीट किया था जहाँ पे बताया था यहाँ पे वर्ल्ड का जो रिचेस्ट मैन है वो भी इसके बारे में टेंशन में है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगर आपको किसी भी प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट करना है तो ये डेट पे आप बने रहिए। जो भी डेटा आता है यहाँ पे, जो भी अगर सीपीआई डेटा अगर पॉजिटिव आता है तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, हम इन्वेस्टमेंट करेंगे। अगर नेगेटिव आता है तो यहाँ पे हम एक सपोर्ट लेंगे, उस सपोर्ट के हिसाब से हम इन्वेस्टमेंट करेंगे। तो आपको ये दो चीज़ें ध्यान रखनी है। अगर पॉजिटिव आता है तो जितने भी प्रोजेक्ट हैं वो लगातार आपको प्रॉफिट देंगे। bitcoin में तेज़ी से रिकवरी देखने को मिलेगी। bitcoin यहाँ तक कि नाइन्टी ट्वेंटी के भी जा सकता है अगर पॉजिटिव सारी चीज़ें आती हैं। नहीं तो क्या होगा, bitcoin वापस से सिक्सटीन के फिफ्टीन के जा सकता है, उसके बाद वापस से वो रिकवर करेगा क्रिसमस के दिन। तो यहाँ पे जब मैंने टॉप टेन altcoin बनाया था वीडियो, वहाँ पे मैंने आपको बताया है कि कब डाउन जाएगा कब पंप करेगा। लेकिन अगर डेटा जो है बहुत बुरा आता है, ये जो नेक्स्ट वीक है फिर अपना जो रेट है वो अच्छे से हाइक करेगा तो अच्छा खासा डंप देखने को मिलेगा। तो ये चीज़ें पहले आपको पता होना बहुत ज़रूरी है। आपको अगर कोई बोले कि इन्वेस्टमेंट करना है तो करिए, तो यहाँ पे आपको प्रॉपर पता होना चाहिए कि कब इन्वेस्टमेंट करना है। तो यहाँ पे मैंने कल की वीडियो में मैंने बताया है कि आपको अगर इन्वेस्टमेंट करना है, वापस से मैं रिपीट कर रहा हूँ बार बार, तो तेरह और चौदह को ये जो मीटिंग है उस पर नज़र बना के रखिएगा। जितनी भी सारी चीज़ें होंगी, जो भी फेड का रेट निकल के आएगा उसके हिसाब से trading कीजिएगा।
यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, सिंपल आप टेलीग्राम पे मुझे फॉलो कर सकते हैं। यहाँ पे जो भी न्यूज़ अपडेट है मैं तुरंत आपको डाल दूंगा, बता दूंगा कि कब इन्वेस्टमेंट करना है, क्या ये जो न्यूज़ है पॉजिटिव है या फिर नेगेटिव है, आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। तो मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन जरूर कीजिएगा। बाकी यहाँ पे अपने टेलीग्राम पे जितने भी crypto के सिग्नल्स हैं वो भी लगातार दे रहा हूँ, आप यहाँ पे सिग्नल्स देख सकते हैं। और आपको अगर फ्यूचर ट्रेड में प्रॉफिट कमाना है तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। अब अगर हम बात करें bitcoin का, bitcoin काफ़ी इंपॉर्टेंट है। हम यहाँ पे एक यहाँ पे मैं चार्ट ड्रॉ किया है। पहले हम बात करते हैं सपोर्ट और रेसिस्टेंस के बारे में, जो फिर काफ़ी टाइम से मैंने यहाँ पे बताया है आपको, ये आप देख सकते हैं, ठीक है। तो ये देख सकते हैं bitcoin 16,800 का ये जो सपोर्ट है, ये लेके यहाँ पे सपोर्ट लेके पंप कर रहा है इस एरिया पे, यहाँ पे एक सपोर्ट इसका बन गया है। अब यहाँ पे हमारा जो रेसिस्टेंस है वो 17,000 का है, 17,613 का, और इसको अगर ब्रेक करता है तो bitcoin में रिकवरी होगी और एक पूरा साइन मिल जाएगा बुल रन का। ये बुल रन का जब साइन मिलेगा तो यहाँ पे 2023 का जो जनवरी का महीना होगा, बहुत अच्छी चीज़ें हमें देखने को मिलेगी और सारी altcoin आपको प्रॉफिट देगा। तो ये जो फिलहाल ये जो डेट है मीटिंग का, अगर इसको हम इग्नोर कर दें तो सारी चीज़ हमें पॉजिटिव है। और ये भी अगर इसमें पॉजिटिव चीज़ आती है, ये जो मीटिंग है इनकी तरफ से अगर अच्छी चीज़ें आती है, जो सीपीआई डेटा अच्छा आता है, तो यहाँ पे हम बुल रन की शुरुआत मान सकते हैं। अब बढ़ते हैं जो मैंने चार्ट डिलीट किया है उसके बारे में बात करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अगर थोड़ा सा भी नेगेटिव न्यूज़ आता है तो ये जो बुलिश फॉलिंग वेज का चार्ट पैटर्न है ये बनेगा। तो कुल मिला के अगर नेगेटिव न्यूज़ भी आता है तो हो सकता है bitcoin 10 से 5% डाउन जाए और यहाँ पे इस चार्ट को फॉलो करेगा। यहाँ पे करीब bitcoin 16,500 या फिर 16,000 जा सकता है। इस चार्ट पैटर्न को फॉलो करके ये ऊपर की तरफ भागेगा और वापस से जब ये ऊपर की तरफ भागेगा तो हमारा ये जो रेसिस्टेंस है यही काफ़ी रोल अदा करेगा। इसको ब्रेकआउट करना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पे अगर आपको किसी भी प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट करना है तो bitcoin पे भी नज़र बनाना बहुत ज़रूरी है। bitcoin पे आप जैसे बताएं ईगल, ईगल की नज़र बना के बैठिए, यहाँ पे बाज की नज़र रखिए, देखिए bitcoin में क्या मोमेंट हो रहा है। तो फिलहाल हमें 13 और 14 दिसंबर का इंतजार रहेगा, देखते हैं क्या न्यूज़ आता है। और शिबा इनू के जो होल्डर्स हैं उनके लिए भी एक खास न्यूज़ है, और वो ये है कि शिबा इनू बात करूँ तो जो एक बड़ा एक्सचेंज है जापान का, जापान का जो एक जापानीज एक्सचेंज है वहाँ पे ये लिस्टेड होने वाला है, मतलब लिस्ट हो जाएगा। और डेट अगर बात करूँ मिड फरवरी 2023 है। यहाँ पे ऐसा हो सकता है कि फरवरी 2023 में इसे लिस्ट कर दिया जाए, तो हो सकता है कि शिबा इनू कॉइन में लिस्ट होने के बाद 20 से 30% का एक उछाल देखने को मिले। तो आप इस हिसाब से भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, आज ये आपके ऊपर है। तो शिबा इनू के जो लवर्स हैं उनके लिए ये न्यूज़ बहुत अच्छी है। यहाँ पे आपको फरवरी के महीने में एक बड़ा प्रॉफिट देखने को मिल सकता है अगर इस एक्सचेंज में लिस्ट होता है तो। और बुल रन स्टार्ट होता है तो शिबा इनू आपको और प्रॉफिट देगा। तो ये जो एक हमें बोलूँ तो डर का माहौल बस यही 13 और 14 का है, ये डेट निकल जाता है तो उसके बाद कोई डरने की ज़रूरत नहीं है, सब कुछ अच्छा ही अच्छा होने वाला है। I hope कि आपको ये न्यूज़ पसंद आई होगी और जो मैंने bitcoin का चार्ट दिखा है ये भी आपको पसंद आया होगा। तो फिलहाल दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही है, तब तक ले आऊँगा नए वीडियो में किसी अच्छे टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।